दोस्तों आजकल सभी लोग इस्टाग्राम यूज करते हैं और खासकर एक यूट्यूबर के लिए अपना सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म होना बहुत ही जरूरी है और उस सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म को अपनी प्रोफाइल को हर जंगा पर अट्रेक्टिव बनाना बहु जाते हैं इस तरह की प्लेट को अप्लोड करना तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में इसी तरह की ट्रिक तो प्लीज इस वीडियो को लाज तक देखते रही है और कैसे हम इस तरह की अपनी पिक्टर्स अपने इस्टेग्राम पेज़ पर लगा सकते हैं तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही इंट्रेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न बूलें और पास में बेल आइकन पर भी क्लिक कर दिए तो प्रणा क्या होगा कि 9 cut नाम का एक एप होता है जो आप सर्च कर सकते हैं 9 cut otherwise मैं आपको description में भी link दे दूँगा वहां से जाकी भी आप download कर सकते हैं तो आप simply आप वहां पर search कीजिए 9 cut तो काफी सारे apps जो होंगे वो open हो जाएंगे 9 cut एक app है जो की काफी अच्छी rating लिये हुए है और काफी अच्छे downloads भी है इसके और easy to use है तो आप 9 cut ही यहां पर use कीजिए तो आप इसको जैसी open करेंगे डाउनलोड करने के बाद तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा simply करना कुछ भी नहीं है आपको अपनी जो media profiles है आपको वहां पर show होंगी और आपको जो भी pictures की अपनी cut करना है grid pattern में आपको अपनी profile पर instagram profile पर लगाना है तो वहां पर आप उसको choose कर लीजिए देखिए मुझे यहां पर अपनी इस वाली picture का इस वाली picture का मुझे अपना grid pattern बनाना है तो यहां पर देखिए मैंने open जैसे किया तो यहां पर cut करने का option आ गया मतलब कि कौन से format में मुझे इसको grid करना है concept format में मुझे cut करना है तो आपका जो भी profit का size है उसे हिसाब से आप यहां पर कर लीजिए ठीक है तो देखिए यहां पर करना कुछ भी नहीं है इसको मैंने directly select किया और यहां पर मेरी जो picture होगी cut हो जाएगी six parts में उसके बाद मुझे कुछ भी करना नहीं है one two three four five six total मुझे इसको upload करना है तो line wise मुझे देखिए नीचे इस पर जैसे क्लिक करूंगा तो मुझे directly इस्टेग्राम के पेज पर ले जाएगा मतलब कि मुझे यहां पर upload करने का directly option मिल जागा जैसे मैं इस्टेग्राम पर simply upload करता हूं तो यहां पर देखिए मैंने upload कर दिया first picture इसी तरह मैं वापिस बेक आकर second वाली को कर दूँगा इसी तरह last वाली को मुझे ऐसे upload कर दूँगा तो मेरी जो grid pattern की जो profile है वो लग जाएगी और अब मेरी profile पर जागे देखते हैं देखिए दोस्तों इहां पर upload हो चुकी है वो काफी attractive बनाती है हमारी profile को अगर आप एक यूट्यूबर है तो आपको यह जरूर यूज़ करना चाहिए तो दोस्तों देखिए कितना attractive लग रहा है तो दोस्तों आप भी अपनी profile को काफी attractive बना सकते हैं और अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसी वीडियो के लिए subscribe जरूर कीजिए और वीडियो को like जर